Hello everyone, welcome to Knowledge Gradient Academy. और आज हम डिस्कस करेंगे GATE 2022 का वन मार्क्स के लिए प्रॉब्लम। सो पहले प्रॉब्लम अंडरस्टैंड कर लेते हैं, फिर डिस्कस करें, फिर सॉल्यूशन डिस्कस करते हैं। A square thread screw is used to lift a load W by applying a force F. The efficiency of square thread screw is expressed as. So वो efficiency पूछ रहा है। So देखो, सबसे इम्पोर्टेंट है कि एफिशिएंसी क्या होता है। एफिशिएंसी को हम ये बोल सकते हैं work, work we are getting, work force, work और फोर्स वी अप्लाइंग। सो ये दोनों केस के लिए है, या तो वर्क और फोर्स वी आर गेटिंग, हमें कितना मिल रहा है और हम कितना लगा रहे हैं, उसके रेशियो को हम एफिशिएंसी बोलते हैं। बहुत ही सिंपल, और अगर हम बोले हर चीज़ पे हर केस में वैलिड डेफिनेशन है ये। So what we are getting divided by what we are applying. अगर हम फोर्स लगा रहे हैं तो कितना हमें फोर्स मिल रहा है या कितना हमारा वर्क हो रहा है। तो इस केस में बोल रहा है कि हम डब्लू लोड को लिफ्ट कर रहे हैं, तो ये हम लिफ्ट कर रहे हैं किससे, by applying force F. So W load को लिफ्ट किया जा रहा है और फोर्स अप्लाई करके। देखो यहाँ पे चार ऑप्शन है। सो डब्लू लोड को हम लिफ्ट कर रहे हैं एफ फोर्स को लगा के, तो ये तो हमें पता लग गया कि हमारा डब्लू बाई एफ टाइप में होगा। अब इन्होंने बोला है कि स्क्रू थ्रेड है, स्क्रू थ्रेड है तो मीन्स वो काम किस में होगा, रिवॉल्यूशंस में। तो जो एफिशिएंसी आएगी मीन्स एक रिवॉल्यूशन में इतना फोर्स लगाया तो हमें इतना वर्क मिला, तो हम बोल सकते हैं W per revolution upon F per revolution. So हमारा एफिशिएंसी क्या होगी, W per revolution by F per revolution. ये हम फोर्स हर रिवोल्यूशन में हमें मिल रहा है और ये हम अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे आंसर देखेंगे, the ratio of work done W per revolution to the work done by F per revolution. Correct answer हो जाएगा ए। यहाँ पे ये दिया हुआ, अगर यहाँ पे ये बोल देता कि वो थ्रेड नहीं है, वो जस्ट एक वर्क है, तो उस केस में ये आंसर बी भी करेक्ट हो जाता, पर इन्होंने यहाँ पे स्पेसिफाई किया स्क्वायर थ्रेड स्क्रू है यहाँ पे, तो स्क्रू है तो उसमें रोटेशन जो फोर्स होगा वो किसमें, फोर्स टॉर्क की टर्म में लगेगा, तो उसमें रिवॉल्यूशन इंपॉर्टेंट टर्म हो जाता है। तो ये डेफिनेशन ही पूछना चाह रहे हैं। So the correct answer is A. Thank you guys, hope you like the video. Please share with your friend so who are preparing for GATE. Thank you, thank you very much.